न्यू दुर्गा ज्वेलर सिर्सा खारिया वाले प्रभुजी सोनी वा पीली मंदोरी वाले सजन सोनी का भारत सरकार द्वारा मानेत अप्राप्त मशूर हॉल मार्क ज्वेली शोरूम न्यू दुर्गा ज्वेलर्स परशुराम चौक सिर्सा अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9-8-1-3-9-3-2-0-0-1 या 9-4-6-6-6-9-7-2-1-7 नमस्कार, स्वागत आपका केयर याना पे मैं हूँ आपके साथ रमेश जाखर कहते हैं कि भगवान जब देता है तो छप्पर फाड के देता है हो लेकिन चीन जरूर लिया है इससे पीछे के अगर फसलों की बात करें तो वो भी खराब हो गए थी लेकिन वो प्रकरति कापदा के कारण नहीं गुलाबी सुंडी के कारण या बिमारियों के कारण जो खराब होई थी लेकिन इस बार जो अभी पीछे एक दो दिन पहले जो ओला वरिष्टी हुई उसने जो है उसमें हम कह सकते हैं कि बगवान ने किसान के मुँ में दिया हुआ निवाला जो है वो वापिस छेन लिया है अब ये बात मैं आपको क्यों कह रहा हूँ वो बात ये कह रहा हूँ कि ये सरसों देखिएगा किसान ने सोचा होगा कि अब तो सरसों पक गई है और अब इसकी कटाई भी कर दिये एक दो दिन में जो है वो इसके निकलवा करके सरसों जो है कटाई करवा करके और उसके बाद बजार में बेचने जाएंगे और जो अपने बच्चों के अर्मान हैं उनको कुछ ने कुछ पूरा जो है वो किया जाएगा अब लेकिन कुद्रत का ऐसी जो वो कहर बरपाया गया कुद्रत ने ऐसा कहर बरपाया कि ये कटी कटाई फसल जो है जिसमें की एक या दो दिन ही लगने थे छे महिने तक इंतजार करने के बाद एक या दो दिन जो है वो भगवान से इंतजार नहीं हुआ और ये कटी कटाई फसल जो बर्बाद हो गई अब यहां पे यह देखेगा यह सरसों आपको दिखाई जरूर दे रही होगी लेकिन थोड़ा सा क्लोज करके दिखाना चाहूं तो यह पत्तों को देखेगा इसके अंदर जो फलियां लगी हुई है इनमें जो दाना बिलकुल हो गया यह निकी अब अगर ये तस्वीरें देखिये ençaणा जाणा जाओंगा यह देखिये गार्याम कर देखे दे रहा है यह दिखैए दे लगा है वो भी जो है वो नहीं होगा और पहली बात तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि पूरे खेट से जो है वो इस तरह से दाने को बार करके इसको इकठा करके जो है वो इकठा किया जाए और बेचा जाए ये ऐसे किसान से भी बात्चित करेंगे ये सर्चों पर देखिएगा और उसके बाद मैं आपको जो है वो अलग अक्षेतरों की जो है वो तस्वीरें दिखाऊँगा एक ये देखिेगा ये तस्वीर देखिएगा ये कुछ एक एकटा किया है पोड़ा जो है उसमें देखिएएगा दाना कहीं भी आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा अब इस तरफ मैं आपको चारों तरफ जो हो कैमरा पैन करके जो दिखाना चाहूंगा जहां तक आपकी नजर जा रही है यह देखेगा थोड़ा उपर कैमरा करके और वाइड फ्रेम में मैं आपको दिखाना चाहूं तो जहां तक आपकी नजर जा रही है वहां तक फसल जो है वो फसल की बरबादी बरबादी हमें नजर आ रही है किसान से जानेंगे कि कितने एकड में सरसों बोई होई थी कितने एकड में गें ता कितना नुकसान जो है वो हुआ है अब यू मानके चलें कि नुकसान जो है वो 100% हो चुका है तो कुछ गलत ना होगा किसान मेरे साथ मुझूद है भैसाब आपका खेत हैं जी इसरसों कितने एकड़ में तो इस गई तो अपने तो अपने तो तो ठेके वाले तो गई तो गई ठेके वाले भी गई क्योंकि उसका ना मीरे पास बीमा ये ने कोई हो रहें तो मैं तो सारा इवरिवाद हो गये जोटली तो कुछ गयां कि क्या आलत है गयां तो मानके मर स्वी बचेगा तो काला धाना ही बचेगा वाकिकर नहीं है, विल्कुल खत्म है जे तो आपने भीमा क्यों नहीं करवाए यह सब से बड़ी जरूरत होती है किसान की कि 1100 रुपए लगते हैं तो भीमा क्यों नहीं करवा बीट ठेके बारा करो रहा कैसी तो नहीं कि पहसी आपने दियहोंगे पैसी तो भीमे के? तो करें क्या जी बान तो आगे भीचना तो पड़ेगा तो ये बुसा तो बार निकालना ही पड़ेगा भैसाब आप क्या कहेंगे कितना कितनी एक बैंकर रोला परेश्टी हो बहुत जादा जी सब कुछ खतम हो गया बस कैन जोगे नहीं रहे बिम्मा तो आएगा कोई पिचे तरसु आगया बैतरसु आगया उससे तो पार नहीं पड़ती और ठेके ठेके ले रखिए पड़ी ओई ले जाएगा उसके तो बरना बर नहीं पड़ेगा अब इसमें आप देख लिए खाने के लिए ताट नहीं बचीए सर्च अधाने के लिए नहीं है जमिदरी पास अग्य करिसाल लाएगा यूङ टाय॥ कुछ और किसा ने जाएगा आप आपके खारिया इलाके के अंदर खारिया गउमें इतना नुक्सान हो रहे यह सामने दिखाई दे रहा है इतना नुक्सान है इतने गयों में निकलेगी निकलेगी वह कटाई वे खर्चा पूरा नहीं होगा चलिए अब गयों का खेट भी दिखाते हैं और उसके बाद उससे पहले मैं एक चीज़ आपको और दिखाना चाहूँगा केवल फसल फसल नहीं बलकि यह ओला वरिष्टी जो हुई इस ओला वरिष्टी ने पक्षियों को भी जो हो नहीं चोड़ा पक्षियों को भी अपनी यूं कहें कि बरफ की जो ओला इसको हम कह सकते हैं वो लगी है और उसके बाद यह जो पक्षि जो है यह उड़ने पा रहा है ना चल पा रहा है यह किसान जो है इसको जब से देखा है तब से जब अपने हाथ में लिए इसकी सेवा कर रहा है अपने घर में रखी हुई थी और आप जो है वो इसकी सेवा कर रहा है ताकि इसका इलाज कर रहा है ताकि यह उड़ने लाइक जो हो जाए केवल यह एक नहीं बलकि अनेकों ऐसे पक्षी हैं जिनको जो है वो इसकुद्रत ने अपनी चपेट में ले लिया है जैसे करके इसको इकठा करके किसान ने यहा वो होगी, राम और राज दोनों ही जो है वो किसान से खफा दिखाए दे रहे हैं, खेर अब राम से तो उमीद नहीं है, क्योंकि अब तो आगे फसल भी जाई होगी, उसके बाद ही होगा, लेकिन राज से जरूर जो किसान जो है, वो उमीद करेंगे कि कुछ इस नुकसान की भरपाई जो है वो कर दें चलिए अब गेहूं के खेट में मैं मौझूद हूँ गेहूं का खेट आपको दिखाता हूँ सबसे पहले मैं आपको ये चारों तरफ गेहूं का खेट जो है वो दिखाना चाहूंगा तो कैसे करेंगे ना तो कमबाइन से कटाई होगी ना रिपर से कटाई होगी इसके लिए भी हाथ से कटाई करनी होगी और हाथ से कटाई करेंगे तो वो भी जो है वो कितनी फसल इसमें से कितनी पैदा जो वो निकलेगी केवल इंसानों और पक्षियों पे नहीं बलकि कि खाने के लिए हरा चारा है यह देखेगा तोड़ा जूम करके मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि किस परकार से बीच के हिस्से से जो है वो ओला वरिष्टी से यह तूट चुका है यह केवल हरे चारे के अंदर नहीं बलकि गेओं की फसल में भी ऐसा ही देखने को मिल रहा यह मैं आपको इदर तस्वीर दिखाना चाहूंगा कैमरा से जोगी से गुजारिश करूंगा कि यह देखिएगा यह जो पोदे हैं यह देखिएगा यह बीच से जो है वो तूट चुके हैं यह सारे के सारे जो बिची हुई है यह बीच से तूटी हुई है यह नीचे जड और दाने के अगर मैं आपको दिखाना चाहूं तो यह तोड़ा सा इसको हटा करके देखेंगे तो यह देखेंगे यह गयों का दाना जो है वो नीचे गिरा हुआ बिखरा हुआ जैसे सर्सों का दाना था उसी परकार से जो जमीन पे पड़ा हुआ दिखाए दे रहा है आपने अड़ा सर्सों करना की पिज़ेडी आगे जाथा करके सब्सक्राइब कर देखेंगे रागे तो यह दिखनी लाग रिया तो मंत्री जी आटता है कोंजी कदी कदी का अधिक है कदी का में आमां तीक हारी भूरी टेपकियों ने मंत्री दो का तो आट वान के आए को अधिक है क्यों गाम जिता के खट दियो इनने जाव यह दो को रहा है करियो बैक फेरकति आओंगा आज मने टेम को नी इलो एरियो का दा मिनने मुझबूरी यह जादा यह देखेंगा यह इदर देखेंगा यह गहूं जो हो अंदर से गिली है अभी तक वो सुखी नहीं है और यह थोड़े दिन और अगर इस तरह से रही तो यह बदबू जो है वो इसके अंदर से आने लग जाएगी और यह बदबू वाली अगर गहूं निकल भी जाएगी थोड़ी बहुत तो वो कोई काम नहीं आएगी अब ऐसे में यह तस्वीरें मैंने आपको दिखाई हलाकि मंतरी जी जो है वो चोधरी रंजीत सिंग जी उन्होंने रानिया में जो बड़ इसका उलवरिष्टी से ग्रश्ट जो इलाका था उसमें दोरा जरूर किया है और किसानों को आश्वाशन भी दिया है कि बहुत ज कुद्रियत ने कैसा कहर जो है वो बरपाया है सबْकुछ जो यह वह बरबाद हो चुक है सब कुछ तबाह हो चुक है सबजी यह क्या फसले क्या गेहूं क्या और सरसों क्या हरा चारा क्या हर क्या यानि candles पूरा का पूरा जमीन पे गिरा दिया था उसी तरह का कुछ मंजर जो है यहां इस इलाके के अंदर देखने को मिला है अगर पूरे सिरसा जिला की अगर बात करें तो 50 के लगबग गाओं के अंदर अगर बात करें तो 60,000 एकड फसल लगबग लगबग बरबाद हो चुकी है अब किसानों को आस उमीद है तो केवल राज से है राम ने तो उनकी उमीदों पे पानी फेर दिया राज अब उनकी उमीदों पे कितना खरा उतरता है क्या जो है वो तस्वीरें सामने आती है कितना मुआउजा कितना भीमा कलेम जो है वो इसका किसानों को मिल पाता है वो आने वाला वक्त बताएगा लेकिन फिलहाल किसानों की उमीदें कि अगर बात करें तो किसानों का सरकार से उमीद यही है कि जादा ना कुछ ना कुछ क अलाकों में हुई उलावरिष्टी को ले करके कहां कितना नुकसान है उसको ले करके क्या कुछ कहना चाहेंगे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईएगा